साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आपसे बता दें सेकेंड मेरिट लिस्ट को लेकर, और दूसरा बात जो nios से डीएलएड किए हैं छठे चरण वाले और bpsc tre 1 में, और इस बार जो आवेदन किए हैं उन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, उनके पास क्या रास्ता है। कल आप देखे होइएगा KVS का जो नोटिस आता है उससे क्या-क्या संभावनाएं हैं, संपूर्ण जानकारी लेंगे। मेरे साथ नवीन सर हैं। सर आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर कल बच्चे जाते हैं और वहां पे बैठ जाते हैं धरना पर, और उसके बाद रविभूषण सर के द्वारा कुछ बताया जाता है, क्या समस्या लग रहा है, अ, क्या संभावना लग रहा है, किस डेट तक आ सकता है या अभी समय लगेगा?
अ, जो परिस्थितियां दिख रही है, चूंकि डिपार्टमेंट का अपना इंटरनल प्रोसेस है, जब तक वो प्रोसेस पूरा नहीं हो जाएगा तब तक एग्जैक्ट डेटा निकल करके नहीं आएगा कि रियल में कितने स्टूडेंट कैटेगरी वाइज ज्वाइन किए हैं, क्योंकि जो रिजल्ट पब्लिश करना है, जितनी भी औपबंधिक जो सेकंड लिस्ट जारी किया जाएगा सप्लीमेंट्री रिजल्ट, तो वो कैटेगरी वाइज होगा।
जी। जी। जी।
तो अभी तो 30 नवंबर 5 बजे तक ज्वाइन करने का ही अल्टीमेटम दिया गया है कि एनी how आपको ज्वाइन करना है।
जी।
इस पर भी आप देखेंगे कि 7 दिसंबर तक जो नियोजित टीचर थे 28,800 उन, उनके लिए समय निर्धारित किया गया है और 7 से एग्जाम भी है 15 तारीख तक।
जी।
तो आप देखे होंगे कि माननीय सचिव रविभूषण सर के द्वारा भी जो पेपर में स्टेटमेंट दिए होंगे, उनके द्वारा कहा गया कि बहुत हड़बड़ाने से काम नहीं चलेगा, पूरा डेटा कलेक्ट होने के बाद ही रिजल्ट पब्लिश की जाएगी। और ये भी बताया गया है कि 7 दिसंबर वाल तक वाली बात भी बताई गई है और इसके बाद ये भी बताया गया है कि आयोग पूरी तरीके से अभी टीआरई 2.0 एग्जाम कंडक्ट कराने में फिर व्यस्त रहेगी।
जी।
तो इससे साफ जाहिर होता है कि 15 से पहले रिजल्ट की संभावना जो सिनेरियो दिख रहा है कम हमको लगती है। जब भी रिजल्ट औपबंधिक सेकंड लिस्ट जारी किया जाएगा वो 15 के बाद ही संभावनाएं बन पाएगी।
मतलब साफ कहना है कि पूरा जांच परख करके करेंगे ताकि कोई अभ्यर्थी या कुछ कोई भी उंगली ना उठाए।
निश्चित रूप से, क्योंकि आप देखे होंगे कोई भी रिजल्ट पब्लिश होता है एक एक बिंदुवार उस पर देखा जाता है कि कहीं आयोग की तरफ से कोई उस तरह की गलती ना रह जाए जिसके वजह से फिर क्लेम हो सकता है।
जी। जी।
और आप समझ ही रहे हैं कि आ, कोशिश आयोग हमेशा करती है, लेकिन कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ परेशानियां तो रहती ही है, लेकिन एकदम परेशानी ना रहे तो मैं भी इसी कारण से विलंब हो रहा है।
जी। सर अब प्रश्न अभ्यर्थी के मन में आ रहा है, जिसे छठे चरण जो है या bpsc tre 1 है, जिनका 2 तारीख तक ट्रेनिंग समाप्त हो रहा है, जो बहुत सालों से पढ़ा रहे हैं, डेढ़ दो साल से पढ़ा रहे हैं, जो इस बार एग्जाम दिए हैं, एक नोट सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आता है और कल नोटिस KVS का दिया जाता है, वो भी मतलब एक फैसला आया, अगला दिन नोटिस आ गया। अब अभ्यर्थी ये सोच रहे हैं कि इन लोगों के साथ क्या होगा, क्या इनके साथ भी समस्या हो जाएगा, इनको भी बाहर होना पड़ेगा, या सरकार और आयोग जो भी सक्षम अधिकारी हैं वो लोग कुछ ना कुछ इस पर काम कर सकते हैं ताकि इन अभ्यर्थी को कुछ लाभ मिल जाए।
मेरे ख्याल से छठे चरण का लगभग 2 साल प्लस हाँ, 18 माह 2 साल लगभग पूरा हो चुका है।
जी। जी। 18 माह के आसपास। जी। जी।
और ये लोग तो अभी दो तारीख को, दो दिसंबर को ये लोग का ट्रेनिंग पूरा होगा।
जी।
अब इसमें बहुत सारे शिक्षक हैं जो कि डेढ़ साल का डीएलएड कोर्स किए हुए हैं, डेढ़ साल का। तो जिस तरीके से KVS वालों को स्पष्टतया बाहर किया गया है, मतलब कि रोक लगा दिया गया है, तो स्टूडेंट को ऐसा संदेह है कि कहीं हमारे साथ भी ऐसा ना हो जाए, खास करके जो ज्वाइनिंग वाले छात्र हैं छात्र हैं।
जी। जी।
अब सवाल ये उठता है कि सरकार क्या करती है इसमें।
जी।
अभी सरकार के तरफ से कुछ भी स्टेटमेंट इसके रिगार्डिंग नहीं आया है, तो इसके रिगार्डिंग नहीं आया तो हो सकता है कि जो ज्वाइन कर लिए हैं तो सरकार उस पर कुछ विचार कर रही हो, क्योंकि गवर्नमेंट को भी पता है कि कितनी दर्द वाली स्थिति ये है कि आप ज्वाइन करा करके अगर उसको आप बाहर करते हैं तो मैं भी कि डेढ़ साल के कोर्स को दो साल में तब्दील सरकार करने की सोच सकती है, छह महीना एडिशनल कोर्स करा करके इसके लिए सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगा सकती है। ये तो आगे आने वाले दिन में पता चलेगा।
मतलब सुप्रीम कोर्ट के अलावा कुछ संभव नहीं दिखता।
नहीं, कैसे संभव है?
जी।
आप सुप्रीम कोर्ट को थोड़ी चुनौती दे सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि टीआरई 2.0 वाले छात्र क्या करें?
जी।
तो जिस तरीके से, तो हम तो यही कहना चाहेंगे कि जब तक नोटिस नहीं आती है गवर्नमेंट के द्वारा, आप पूरी तरीके से मुस्तैद होकर के जिस तरीके से तैयारी कर रहे थे करते रहिए। हालांकि मेरे लिए कहना आसान है ये बात, लेकिन वो छात्रों के लिए इसको मैनेज करना उतना ही मुश्किल है, इस बात को आत्मसात करना उतना ही मुश्किल है, क्योंकि कहीं ना कहीं मना स्थिति पूरी तरीके से बिगड़ चुकी है।
उन
क्योंकि जो देखा गया था कि बीएड के भी संदर्भ में आ, पहले सरकार क्लियर नहीं की, सुप्रीम कोर्ट में दोबारा से गई, एग्जाम भी ले लिया गया और बाद में चल करके बाहर होना पड़ा। तो हो सकता है कि स्टूडेंट के मन में यही संदेह वाली बात आ, घर कर गई हो, इसके वजह से पढ़ाई निश्चित रूप से प्रभावित हो रही हो। लेकिन तब भी हम छात्रों से कहना चाहते हैं कि आप अपना तैयारी को कंटिन्यू रखें। जब गवर्नमेंट की तरफ से फाइनल डिसीजन आएगा तो उसी के आलोक में अब आगे का अपना रणनीति आप बनाएंगे।
सर, जिस तरीका से अभ्यर्थी जो बता रहे हैं, जो डीएलएड किए हैं, जो एनआईओएस से जुड़े हुए हैं, उनका कहना है कि ये केवल उत्तराखंड के संदर्भ में दिया गया है, जबकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला सर हमेशा से पूरे देश में लागू होता
नहीं नहीं, अभी जैसे तो पहले तो पटना हाईकोर्ट में ही गया था, पटना हाईकोर्ट को फिर बेस बना करके त्रिपुरा हाईकोर्ट किया, त्रिपुरा से उत्तराखंड गया, तो बाद में चल करके उत्तराखंड के संदर्भ में अगर सुप्रीम कोर्ट डिसीजन दिए है तो ये तो पूरे देश में लागू होगा।
है। जी। उत्तराखंड। जी।
ऐसा थोड़ी है कि पर्टिकुलर, हाँ पर्टिकुलर कोई स्टेट के लिए सुप्रीम कोर्ट का खास निर्देश होगा, ऐसा कुछ नहीं है।
अब पटना कोर्ट को भी बोले गया हड़बड़ी में हुआ।
अब सब कुछ निर्भर करता है राज्य सरकार और सुप्रीम कोर्ट पर कि राज्य सरकार किस तरीके से इसको डील करती है, किस रूप में इसको सुप्रीम कोर्ट से अपील करती है कि राहत पहुंचाने के संदर्भ में। ये सारी बातें राज्य सरकार और सुप्रीम कोर्ट के पाले में ज्ञान चला गया है, वहीं से सारा कुछ क्लियर होगा। इसलिए छात्रों की मानसिक स्थिति जो छठे चरण में ज्वाइन किए हैं उनकी भी, और जो अभी वर्तमान में ज्वाइन किए हुए हैं उनकी भी, और जो आगामी जिनको एग्जाम देना है उनकी भी, तो करीब 12 से 14 lakh overall all over India में ऐसे छात्र हैं। तो आप समझ सकते हैं कि मामूली संख्या ये नहीं है। तो कहीं ना कहीं सिस्टम के नाकामी का ही ये नतीजा है कि आज मानसिक रूप से छात्र प्रताड़ित हो रहे हैं। क्योंकि अगर मान लीजिए कि आप कह रहे हैं कि जो कार्यरत शिक्षक थे, ये स्पेशल उनके लिए ये रूल लाया गया था डेढ़ साल वाली, लेकिन आप रोक भी तो सकते थे उस समय कि आप कार्यरत नहीं हैं, आप फ्रेशर हैं, आपको एडमिशन नहीं लिया जाएगा, आपको एग्जाम देने नहीं दिया जाएगा।
जी। जी।
पैसा भी खर्च हुआ, टाइम गया और अभी आके मानसिक रूप से प्रताड़ित भी हो रहे हैं।
सर सेकेंड लिस्ट में जिस तरीका से आंकड़ा आ रहा है तो क्या संभावना है? जिस तरीका से एक लाख का नियुक्ति पत्र एक लाख दस हजार का दिया गया, रिजल्ट आया, उसमें से घटते बढ़ते कितना तक उम्मीद है, कुछ आइडिया अभी तक का?
जैसे जैसे एक लाख बीस हजार में औपबंधिक नियुक्ति पत्र एक लाख दस हजार को बांटा गया, बिरानवे हजार ज्वाइन किए हैं।
जी। जी। जी।
तो अब फाइनली ये तो ओवरऑल आज पांच बजे के बाद ही एग्जैक्ट डेटा इधर से आएगा।
जी।
और उधर वाली बात जो है कि नियोजित टीचर वाली, तो हमको नहीं लगता है कि नियोजित टीचर का लाभ इन छात्रों को मिल पाएगा।
नहीं, वो तो अपना अप्लाई करके एग्जाम दिया, कोई देखा। जी
हाँ, तो उसका लाभ नहीं मिल पाएगा। तो ओवरऑल अब देखना है कि फाइनली आज के बाद ही आपको पता चल पाएगा कि एक्चुअल में कितने छात्र ज्वाइन किए, उसके बाद ही डेटा बाहर निकल करके आएगा।
सर लास्ट प्रश्न है, एक सप्ताह मात्र है, अब विद्यार्थी क्या करें?
चूंकि समय निश्चित रूप से बहुत कम है और पढ़ाई बहुत ज़्यादा करना था स्टूडेंट को, six to eight, nine tenth, eleven twelfth, one to five भी अब आ गया।
जी।
तो जो छात्र लगातार मेहनत किए होंगे, लास्ट मोमेंट में अधिक से अधिक रिवीजन, अधिक से अधिक प्रैक्टिस, प्रैक्टिस में भी सुबह और शाम दो टाइम कोशिश करें कि एक सेट जरूर बना जाए, और जो सेट बनाने के दौरान गलतियां अभी भी हो रही है तो उस पर खासा फोकस करना है। और लास्ट मोमेंट में जितने भी नोट्स मटेरियल जहां भी पड़े होंगे एकदम line by line, line by line बेहतर तरीके से रिवीजन करें।
मतलब रिवीजन विशेषकर। सर गंगा किनारे इस बार लीजिएगा।
और हाँ बिल्कुल, उसी के बारे में हम आ रहे थे कि जो छात्र पटना के हैं, खास करके पटना कॉलेज के पीछे कदम घाट है, उसको आप काली घाट भी बोल सकते हैं, तो वहां पर संडे को सुबह सात से नौ बिल्कुल free of cost test, last test हमारा इस संडे को होगा।
जी। जी। जी।
तो जो भी छात्र पटना के हैं उसमें आपका सब्जेक्ट की बात करें तो six to eight math and science, six to eight S S T, nine tenth math, nine tenth science, English, सारे सब्जेक्ट का, मैक्सिमम सब्जेक्ट का इस बार हम टेस्ट वहां पर आयोजन करने वाले हैं। और अगर अधिक से अधिक छात्र अगर आप चाहते हैं कि पटना के बाहर वाले छात्र उस टेस्ट के में अपना परफॉर्मेंस जानना चाहते हैं, तो जैसे ही टेस्ट समाप्त होगा, platform by Navinkumarsingh Telegram channel पर सेम क्वेश्चन पेपर हम उपलब्ध करवा देंगे। बाइलिंगुअल मोड में क्वेश्चन पेपर रहेगा, आप खुद प्रैक्टिस करके कितना मार्क्स आपका आ रहा है, फिर जब उसका मेरिट हम लोड करेंगे तो उसमें आप जज कर लेंगे कि आपका रैंक कहाँ आ पाया। लेकिन अगर आप डेली टेस्ट देना चाहते हैं, चूंकि लास्ट मोमेंट में बहुत सारे उत्तर प्रदेश के छात्र फोन करते हैं, झारखंड के छात्र फोन करते हैं, बिहार के भी सुदूर दूर वाले छात्र जो कि जिनको प्रैक्टिस वर्कबुक वगैरह सही मायने में उपलब्ध नहीं हो पाया है, वो भी फोन करते हैं। तो उनके लिए हम बता देना चाहते हैं कि एक अपना टेस्ट का स्पेशल ऐप है, प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट, उस पर अपने सारे प्रैक्टिस वर्कबुक जितने भी टीचर के लिए आए हुए थे, सब बुक को अलग-अलग सब्जेक्ट का उस पर अपलोड कर दिया गया है प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट पर, और एकदम मिनिमम कॉस्ट में एक सौ रुपया में बीस टेस्ट, पच्चीस टेस्ट इस तरीके से दिया गया है। तो उससे आप सुबह और शाम दो टेस्ट डेली आप लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी सुविधा उसमें हमने दे दिया है कि उसको आप डाउनलोड करके प्रिंट भी निकाल सकते हैं, यानी ऑनलाइन टेस्ट को ऑफलाइन मोड में भी दे सकते हैं। तो इस सुविधा का आप लाभ उठा सकते हैं और अधिक से अधिक प्रैक्टिस कर सकते हैं।
जो भी अभ्यर्थी का क्वेरीज था, शिक्षक अभ्यर्थी का कि आप क्या करें अंतिम समय में, और जिनका ये पूछना था कि एनआईओएस को लेकर क्या होगा छठे चरण और bpsc TRE 1 में और अब वर्तमान समय में, उन सारे कंफ्यूजन को मैं नवीन सर से चर्चा किया। यदि इसके बावजूद भी किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न आपका हो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड, तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा।